नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर mcx sure gain के वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के इस वीडियो में हम प्रेडिक्शन करेंगे निफ्टी की। देखेंगे कि निफ्टी किस तरफ जा सकती है। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा था कि निफ्टी में मैंने आपको बताया कि कुछ सुधरने के इसके हालात दिखाई दे रहे हैं। चार्ट में वो किस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसमें हम देखेंगे और करेंगे आज निफ्टी की एनालिसिस और जानेंगे कि आगे आने वाले टाइम में किस तरीके के हो सकते हैं निफ्टी के ट्रेंड। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले जो व्यूअर्स पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो हमारे रिटर्निंग कस्टमर्स हैं वो भी लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बताइए कि कैसा लगा आपको ये वीडियो। ठीक है, तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं उनतीस अप्रैल 2022 की, जहां पर 17,400 का लेवल तोड़ा मार्केट ने और वहां से नीचे का ट्रेंड शुरू हो गया। ठीक है, तो यहां पर आप देखेंगे कि नए लोअर लोज बनने शुरू हुए, हर दिन एक नया लोअर लो आपको यहाँ पर देखने को मिला। ठीक है, अभी अगर हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें, ठीक है, तो यहाँ पर इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ होगी। जब आप सारे के सारे लोज को यहाँ पर मिलाएंगे तो आपको अलग-अलग यहाँ पर दिखाई देंगे कि किस तरीके से ट्रेंड जो है नीचे की तरफ गया और मार्केट नीचे की तरफ जाता गया। ठीक है, अब जो पिछले तीन दिन की अगर हम बात करें तो वहाँ पर आप देखेंगे कि मैं चार्ट को थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। पिछले तीन दिनों में आपको जो मिला है, एक तो इसने यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने की कोशिश की लेकिन कर नहीं पाया, तीन कैंडल में वापस यहाँ पर मार्केट नीचे आ गया। यहाँ पर आप वो चीज़ देख सकते हो। ठीक है, वापस मार्केट नीचे आ गया, पहले ऊपर जाने की कोशिश की फिर नीचे आ गया क्योंकि ये लेवल जो है उसको तोड़ नहीं पाया था। ठीक है, ये लेवल था आपका सोलह हज़ार का लेवल। सोलह हज़ार के लेवल पे मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ठीक है, ये है यहाँ पर सोलह हज़ार का लेवल। सोलह हज़ार के लेवल को ये ब्रेक नहीं कर पाया और एकदम से जैसे ही तोड़ा उसके बाद ये नीचे से दो सौ तीन सौ पॉइंट नीचे चला गया। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर मैं आपको दिखाऊं बारह मई का, ठीक है, तो ये बारह मई का जो लो है दोस्तों, ये यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये, ये लो कितना है, इस अगर मैं इस कैंडल पे रखता हूँ तो डेटा विंडो में हमें दिखाई देगा लो है यहाँ पर पंद्रह हज़ार सात सौ तैंतीस का। अगले दिन अगर हम आए, अगले दिन जो लो है वो है यहाँ पर आप देखेंगे पंद्रह हज़ार सात सौ चवालीस का, यानी कि पिछला जो लो बनाया था उससे ऊपर लो बनाया, यानी कि ट्रेंड थोड़ा सा स्लाइटली अप हो रहा है। उसके बाद आज का लो अगर हम बात करें तो आज का लो था दोस्तों सात सौ सत्तर का। ठीक है, अगर हम यहाँ से एक ट्रेंड लाइन नीचे से ड्रॉ करते हैं तो हमें यहाँ पर हल्की सी तेज़ी देखने को मिली है। लेकिन अभी के जो लेवल्स हैं उस लेवल्स में क्या हो रहा है दोस्तों कि जो सपोर्ट का जो लेवल है वो अगर मैं उस लेवल पे आपको एक लाइन ड्रॉ करके बताऊं वो है पंद्रह हज़ार आठ सौ का। पंद्रह हज़ार का आठ सौ का जो लेवल है वहाँ पर भी मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ।
तो अब दोस्तों ये जो दो लेवल्स है ये काफ़ी क्रूशियल लेवल हैं और यहाँ से मार्केट डायरेक्शन चेंज करेगी, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर देख पा रहे हैं तो यहाँ पर देखिए कि जो रीसेंट ट्रेंड है, अगर मैं शॉर्ट टर्म ट्रेंड की बात करूँ, अगर मैं शॉर्ट टर्म ट्रेंड पिछले तीन दिन का यहाँ पर आपको ड्रॉ करके दिखाऊं तो आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी। एग्जैक्ट ये जो मिल रहा है आके लेवल पे, वो लेवल वही है 15,800 का। तो 15,800 का लेवल बहुत क्रूशियल है। अगर 15,800 के नीचे मार्केट जाती है तो आपको एक फ्री फॉल देखने को मिलेगा निफ्टी में 200-300 पॉइंट का फिर से। लेकिन अब यहाँ पर जो लेवल है, ये लेवल, ये वाली जो ट्रेंड लाइन मैंने नई खींची है ग्रीन कलर की, अगर इसको यहाँ से ब्रेक करता है, अभी इस लेवल पे ये लाइन का जो प्राइस है वो है लमसम 15,900, यानी कि 15,900 के ऊपर अगर मार्केट जाती है तो फिर थोड़ा बहुत हमें ऊपर की साइड देखने को मिल सकता है। और अगर 16,000 को ब्रेक करती है तो फिर जो अगले लेवल्स हैं मार्केट के वो हैं 16,200 और 16,400। देखिए 16,200 पे मैंने एक ड्रॉ कर दिया और एक मैंने 16,400 पे भी ड्रॉ कर दिया। तो आगे आने वाले जो लेवल्स हैं वो 16,200 और 16,400 के आसपास रह सकते हैं। तो इसमें अगर आप देखें अगर आने वाले दिन में, तो कल के दिन में मैं इसमें तेज़ी देख रहा हूँ। अगर 15,900 के ऊपर मार्केट ओपन होता है तो शायद कल एक अच्छा खासा मूव 150 से 200 पॉइंट का हमें देखने को मिल जाएगा। आशा करता हूँ मेरी इस जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.